EXCELLENT CLASSES में विवेक आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज एक न्यूज़ निकल कर आ रही है UP बोर्ड वाले स्टूडेंट के लिए कि अंतिम चरण में प्रैक्टिकल प्री बोर्ड की तैयारी। जी हाँ दोस्तों, आप सभी कक्षा 10 और 12 वाले स्टूडेंट की प्री बोर्ड की परीक्षा की तैयारी शुरू हो गई है। इसमें कहा गया है कि 22 फरवरी तक होने हैं UP बोर्ड के प्रैक्टिकल, केंद्र कर रहे हैं बोर्ड परीक्षा की तैयारी, यानी कि केंद्र द्वारा बोर्ड परीक्षा की यहाँ पर तैयारी भी जारी है। अब दोस्तों बात करते हैं प्री बोर्ड परीक्षा। तो दोस्तों इसके पहले एक नोटिफिकेशन न्यूज़ निकल कर आ रही थी, उसमें यह कहा गया था कि सभी छात्रों को इस बार प्री बोर्ड की परीक्षा देना अनिवार्यता रहेगी। इस क्योंकि दोस्तों ये आपकी प्री बोर्ड की परीक्षा होगी और प्री बोर्ड की परीक्षा में आपको बैठना पड़ेगा और इसकी जो रिपोर्ट होगी स्कूल द्वारा इसके सेंटर पर इसका भेजा जाएगा, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है प्री बोर्ड की परीक्षा। बात करते हैं प्री बोर्ड परीक्षा कैसी होगी। दोस्तों ये प्री बोर्ड परीक्षा जो होती है, जो बोर्ड परीक्षा से पहले स्कूलों में कराई जाती है, उसी पाठ्यक्रम पर आधार पर उसी को हम कहते हैं प्री बोर्ड परीक्षा। इससे अर्थात इससे कोई मतलब नहीं होता है आपके बोर्ड परीक्षा के परसेंटेज से, बट ये करवाई जाती है ताकि आप अपने परीक्षा का आकलन कर सके और परीक्षा के समय में आप कोई भी गलतियां ना करें, इसके लिए यह प्री बोर्ड परीक्षाएँ कराई जाती हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि प्री बोर्ड परीक्षा क्या होती है और क्यों कराई जाती है। ठीक है, अब दोस्तों बात करते हैं इस नोटिफिकेशन में। तो दोस्तों जितने स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो फटाफट इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को जरूर शेयर करिए ताकि सभी स्टूडेंट को पता चल सके। और दोस्तों जो स्टूडेंट चैनल में पहली बार आए तो चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी हम क्लासेस इंपॉर्टेंट के आपको प्रोवाइड करना चाहे तो वो आप तक पहुँच सके। ठीक है, अब बढ़ते अपने न्यूज़ की तरफ। तो न्यूज़ ये कहता है कि UP बोर्ड का इंटरमीडिएट के विद्यार्थी के चल रहा प्रैक्टिकल अब अंतिम चरण में है। जिले के अधिकांश विद्यालयों में प्रैक्टिकल की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। इसके बाद प्री बोर्ड की तैयारियां शुरू हो गई हैं। आगे कहा गया कि तय समय के मुताबिक 25 फरवरी तक सभी विद्यालयों में प्री बोर्ड की परीक्षा करा ली जाएंगी। उधर माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से केंद्र की फाइनल सूची, अ, सूची जारी होने के बाद अब जिले में कापियों के आने का इंतजार किया जा रहा है। जिले में 145 केंद्रों पर इस साल की बोर्ड परीक्षा कराई जाएंगी। परिषद की ओर से केंद्र निर्धारण की प्रक्रिया के बाद अब विद्यालयों में भी छात्र संख्या के अनुसार कमरों में बिजली, सीसीटीवी कैमरे के संचालन आदि से जुड़ी तैयारियां को अंतिम रूप दिया जा रहा है। तो दोस्तों इस बार जो भी आपके सीसी कैमरा लगेंगे इसमें आपके वॉइस रिकॉर्डर भी साथ में होंगे और इसके साथ जो वीडियो रिकॉर्डिंग होते थे लेकिन वॉइस नहीं होते थे, लेकिन इस बार आपके वॉइस रिकॉर्डिंग भी साथ में कराए जाएंगे। ठीक है, तो इस बार बहुत ही कठिन आपके पेपर होने वाले हैं, इसलिए अभी से आप लोग तैयारी में जुट जाइए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि 13 फरवरी से चलने वाले 22 फरवरी तक चलने वाले प्रैक्टिकल में इंटरमीडिएट के परीक्षार्थी को बुलाया जा रहा है। इसमें जिन विद्यालय विद्यार्थियों का प्रैक्टिकल खत्म हो गया है वह प्री बोर्ड की परीक्षा में या प्री बोर्ड की तैयारी में लग गए। आगे कहा गया कि जिला विद्यालय निरीक्षक डॉक्टर विजय प्रकाश सिंह ने बताया कि जिले में 400 से अधिक विद्यालय हैं। इसमें आधे से अधिक विद्यालयों में प्री बोर्ड की परीक्षा पूरी हो चुकी है। जैसे जैसे प्रैक्टिकल खत्म होता जा रहा है वहाँ प्री बोर्ड परीक्षाएँ कराई जा रही हैं। तो बहुत सारे स्कूलों में आपके प्रैक्टिकल खत्म हो चुके हैं, क्योंकि दोस्तों ये प्रैक्टिकल का अब अंतिम चरण चल रहा है, कुछ ही स्कूल में बचा होगा और बाकी आप सभी के प्री बोर्ड परीक्षाएँ कराई जाएंगी। तो प्री बोर्ड परीक्षा में जरूर बैठिएगा आप लोग, क्योंकि प्री बोर्ड परीक्षा में बैठने से आपको ये रिस्पॉन्स मिलेगा कि मेरा क्या अच्छे से कौन सा सब्जेक्ट अच्छे से तैयार हो गया है, किस सब्जेक्ट में कितने नंबर मार्क्स आ रहे हैं हमारे, और कौन से चैप्टर, कौन से विषय में सब्जेक्ट में कौन सा चैप्टर हमारा अभी वीक है, कमज़ोर है, उस पर आप मेहनत करके अच्छा बोर्ड एग्जाम से पहले पहले आप अच्छा तैयारी कर सकें। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को आप लोग जरूर लाइक और शेयर जरूर करिएगा, और चैनल पहली बार है चैनल को जरूर आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को दबा दीजिएगा, ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो जो भी हम बना रहे हैं उसको आप तक पहुंच सके। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।